Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको पूरा स्वेटर हमारा ये बन गया हुआ है, इसको किस तरह से हम सिलाई करेंगे, बाजुओं को कैसे जोड़ेंगे और आपस में हर एक पेज को किस तरह से हम सिलेंगे ये बताऊंगी। तो ये देखिए, हमने कंधे जोड़ लिए हुए हैं पहले ही और साथ में हमने जो वी नेक है ये भी बना ली है। वी नेक का बॉर्डर पूरा हमने बनाया हुआ है, गला हमारा रेडी है। अब हमने बाजुओं को जोड़ना है कंधों के साथ और साइडों की, बाजुओं की और साइड की जो है वो सिलाई करनी है। तो हमने क्या करना है, इसको उल्टा रखना है और ये देखिए हमारा इस तरह से दोनों तरफ के हमारी कटिंग है बाजुओं की। ये हमारी बाजू है, तो देखें इस तरह से दोनों को हमने उल्टा रखना है, बाजू को भी और पेज को भी। और इसकी जो कटिंग है, जहाँ पे हमने इसको, ये देखें ये सेंटर का यहाँ पे हमारा शोल्डर है, यहाँ पे इसको बराबर हमने नाप लेना है। बाजू को भी हमने सेंटर पॉइंट करके और यहाँ पे हमने रख लेना है और आधा हिस्सा इस तरफ और आधा हिस्सा इस तरफ जोड़ना है। तो इससे एक प्रॉपर शेप जो है हमारी बाजुओं की कंधों के साथ आ जाती है। तो ये इस तरह से हमने एक बाजू जोड़नी है और दूसरी तरफ से हमारी जो बाजू है वो भी वैसे ही जुड़ेगी। धागा इस तरह से हमने नीडल पे डाल लेना है और हमने बड़े आराम से इसको जोड़ लेना है। जोड़ते वक्त धागे को ज़्यादा खींचेंगे नहीं, ज़्यादा टाइट करके नहीं सिलेंगे, बड़े आराम से धागे को सिलते हुए जाएंगे। दूसरी तरफ की बाजू भी सेम इस तरह से कंधे जो है हमारे ये कटिंग के साथ कटिंग बराबर जोड़ते हुए बनाएंगे। तो इसका बेस्ट तरीका यही है कि आप सेंटर से जहाँ पे हमने दोनों पेजों को ऊपर शोल्डर पे जोड़ा है वहाँ से भी बाजू की कटिंग आधी ले लें और वहाँ से हमने आधा हिस्सा एक तरफ और आधा हिस्सा एक तरफ करते हुए दोनों बाजुएँ जोड़ लेनी है। तो ये देखें, ये दूसरी बाजू यहाँ पे जुड़ेगी। तो ये मैं दोनों आपको जोड़ के बताती हूँ। ये देखिए बाजू की हमारी सिलाई हो गई है, हमने इसको जोड़ लिया हुआ है अपने शोल्डर के साथ। ये पूरी परफेक्ट शेप बनकर आई है। देखिए बिल्कुल सेम कितनी सुंदर सी गोलाई बनी है हमारी बाजू की। अब हमने यहाँ से लेके पूरी बाजू जो है बॉर्डर तक सिलनी है और यहाँ से यहाँ तक बॉर्डर तक हमारी जो बाजू की सिलाई होगी, जो एक्स्ट्रा धागे होंगे वो हमने बीच में सिलाई के एडजस्ट कर लेने हैं, बाकी काट के। और इधर से हमने सीधे नीचे की तरफ आना है। तो दो हिस्सों में इसको सिलेंगे ताकि जो हमारी बाजू की और जो पेज की शेप है वो बिगड़े ना और बिल्कुल सीधी बने। जो हमने सिलाई करनी है वो हमने एक एक चेन के अंदर फंदे को, जैसे हमने हमारे फंदे की चेन बनी होती है साइडों पे, तो वहाँ से हमने एक एक चेन के अंदर सुई को डाल के वहाँ से धागे को निकालते हुए बुनाई करनी है। तो उससे बराबर हमारी जो है बुनाई होती है। तो दिखाती हूँ मैं आपको किस तरह से चेन से फंदा उठाएंगे।
तो ये देखिए, इस तरह से पहले एक चेन में डाला, फिर अगली चेन में डाला, दोनों पेज इस तरह से लेते हुए तो हमने इसकी सिलाई करनी है। तो ऐसे हमारी जो सिलाई है बिल्कुल बराबर आएगी, यहाँ से आपने स्टार्ट किया है और लास्ट तक बॉर्डर तक हमारी बिल्कुल बराबर सिलाई आएगी। तो इसी तरह से एक एक चेन से निकालते हुए आपने सिलाई करते हुए जाना है। जब आपने इसको सिलना है तो ज़्यादा टाइट नहीं रखना है धागे को और ना ही ज़्यादा लूज़ रखना है। तो जब आप सिलाई करेंगे तो आपको खुद ही आइडिया रहेगा इस चीज़ का। तो इस तरह से हमने पूरे स्वेटर को, यानी कि इस तरफ की बाजू और साइड और दूसरी तरफ की बाजू और दूसरी तरफ की साइड भी हमने सिल लेनी है और अच्छे से हमने नॉट लगा के इसको पूरा बंद कर लेना है। तो ये देखिए हमारा पूरा स्वेटर कंप्लीट होके इस तरह से बन गया हुआ है और ये पूरा सिलाई करने के बाद ऐसा लग रहा है। तो चलिए फिर आप भी बनाइए, मिलते हैं हम अगली एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।